मेश राशी स्वास्थ का अपने बहुत ध्यान रखिए पहले से बहतर जरूर है लेकिन सावधानी बनाए रखिए विवा के मामलों में थोड़ा विलम्म दिखाई दे रहा है और अभी आप एक दो दिन के लिए अगर अपने महत्वपूर्ण काम टाल दें तो जादा बेहतर होगा किसी निर्धन को अगर आप हरे फल का दान करें तो आपके दिन के मुश्किले कम हो जाएंगी शुभरंग होगा आपका सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रुतिशत यानि मेहनत जादा होगी भागी थोड़ा कम रहेगा व्रिशवराशी संपत्ति लाब के योग आपके लिए बने हुए है करियर में आपके नई शुरुवात हो सकती है और इस समय गाड़ी खरीच सकते हैं वाहन का लाब हो सकता है भगवान गडेश को अगर आप दूरुवा अर्पित करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रुतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिठुन राशी आपके स्वास्थ में सुधार होगा धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं और इस समय अगर आप प्रियास करेंगे तो आपको करियर में अच्छी सफलता मिलेगी खाने पीने की वस्तुका किसी गरीब आदमी को दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है असी प्रितिशत यानि बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी अगर आपका धन कहीं रुका हुआ है कहीं फसा हुआ है तो वो धन आपको प्राप्त होगा मानसिक चिन्ताएं आपकी निश्चित रूप से समाप्त होंगी और इस समय आपको करियर में नए अवसर भी प्राप्त होंगे किसी निर्धन व्यक्ति को गरीब व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है 90 पृतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी धन हानी से आपको बचाव करना होगा अपने स्वास्थ का बहुत ध्यान रखिएगा और परिवार में बेवज़ा के विवाद ना हो उनसे भी आप बचाव करिएगा गाए को अगर हरा चारा आप खिला दें तो आपका दिन मुश्किलों से पच जाएगा शुबरंग होगा नारंगी और भागे का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत जादा होगी भागे थोड़ा कम रहेगा कन्याराशी आर्थिक स्थिती में आपके सुधार होता दिख रहा है रुके हुए तमाम काम इस समय आपके पूरे हो जाएंगे और संतान को लेकर जो तनाव था संतान को लेकर जो चिंता थी वो चिंता भी दूर होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपकी मुश्किलें बहुत हद तक कम होंगी दिन और भी जादा बेहतर होगा शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुलाराशी पहले की तुलना में आपका स्वास्थ ग्रेजुवली धीरे धीरे बेहतर होगा काम में आपको सफलता की प्राप्ती होगी और धन की स्थिती में आपके सुधार होगा यानि दिन आपका अच्छा है भगवान गणेश को अगर आप दूरवा अर्पित कर दें तो आपके दिन की मुश्किले हल हो जाएंगी शुभरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी पृतिशत यानि बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है विश्यक राशी आपको करियर में सफलता की प्राप्ती होगी रुका हुआ धन भी इस समय आपको प्राप्त होगा लेकिन इस समय कृपा करके वाहन आप साबधानी से चलाईएगा किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगे शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पच्छत्तर पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी बेवज़ा के विवादों से आपको बचना चाहिए करियर में आफिस में काफी ज़्यादा व्यस्तता बढ़ी रहेगी काम टालने से भी अगर आप बचाव करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा गाए को अगर आप हरा चारा खिला दें तो आपके दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुभरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत जादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मकर राशी आपकी आर्थिक स्थिती उत्तम दिखाई दे रही है financially problem नहीं है और जो पारिवारिक समस्याएं हैं वो भी काफी हद तक आपकी हल होंगी जल्दबाजी में काम मत करिएगा वरना बना बनाया काम इस समय आपका बिगर सकता है किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किले कम होंगी आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्भराशी करियर की स्थिती आपके लिए अच्छी बनी रहेगी परिवार में आपके खुशहाली आएगी व्यस्तता आपकी काफी ज़्यादा बढ़ी रहेगी ऐसा दिख रहा है भगवान गडेश को अगर आप दूर्वा अर्पित कर दें तो आपके दिन के मुश्किले कम हो जाएंगी शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको फाइदा होगा मीन राशी करियर में सफलता का समय चल रहा है रिष्टों की समस्या आपकी हल होगी जल्दबाजी में कोई भी काम करने से फिलहाल बचाव करिएगा खाने पीने की वस्तुका अगर किसी निर्धन व्यक्ति को दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मुझे बना हुआ है